हेलो एवरीवन, सो बिटकॉइन के अंदर फाइनली एक अपवर्ड मूवमेंट हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जहाँ पर कल बिटकॉइन ने अपने 45,000 डॉलर मार्क को भी यहाँ पर क्रॉस कर दिया। तो यहाँ से क्या सिनेरियो बन रहा है, क्या यहाँ से मार्केट जो है वो बुलिश की तरफ मूव कर रही है एंड मार्केट जो है वो हमें इंक्रीज होती हुई दिखाई देगी, या फिर अभी भी हमें बेरिश सिनेरियो यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है, इस चीज़ के बारे में इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करूंगी। ऑल्सो जो हमारी इंडिया की फिनांस मिनिस्टर हैं सीतारमन जी, उन्होंने क्रिप्टो करेंसी को लेकर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोली है, तो उसके बारे में भी मैं अपने व्यू पॉइंट आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि क्या ओपिनियन है मेरी उसको लेकर के एंड वो चीज़ यहाँ पर क्यों हम सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं बिटकॉइन के बारे में। सो अगर मैं बिटकॉइन का डेली चार्ट यहाँ पर देखती हूँ तो डेली चार्ट के अंदर आप देख सकते हैं बिटकॉइन इस टाइम पर अपने मेजर रेजिस्टेंस जोन के अंदर है। वहीं पर अगर मैं इस चार्ट को यहाँ पर जूम आउट करती हूँ एंड फोर आवर्स का चार्ट यहाँ पर देखती हूँ तो उसके अंदर भी बिटकॉइन जो है वो आपको अपने मेजर रेजिस्टेंस के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। तो दोनों ही चार्ट के अंदर आप देख सकते हैं बिटकॉइन जो है वो इस टाइम पर अपने मेजर रेजिस्टेंस जोन के अंदर आपको देखने के लिए मिल रहा है। अब ये जो यहाँ पर सिनेरियो है, इस सिनेरियो के अंदर आपको यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुल रहना चाहिए। जैसा कि मैंने अपने लास्ट वीडियो के अंदर आपको बताया भी था कि हमें एक अपवर्ड मूवमेंट जो है वो यहाँ पर मार्केट के अंदर देखने के लिए मिल सकती है, बट वो मूवमेंट हो सकता है आपके प्रॉफिट बुकिंग के लिए यहाँ पर हो। तो मैं यहाँ पर इस चीज़ को थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा देख रही हूँ रैदर देन बुलिश सिनेरियो के पर्सपेक्टिव से। इसके अलावा अगर बीटीसी की प्राइस यहाँ से रिट्रेस करती है तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है 40.7 के से 41 के के बीच का, एंड ये जो जोन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है both four hours and daily chart के अंदर। अल्ट कॉइन के अंदर अगर मैं आपको बताऊं तो मैं कुछ अपॉर्चुनिटी जो है वो यहाँ पर देख रही हूँ एंड जैसे ही मुझे कुछ बेस्ट अपॉर्चुनिटी यहाँ पर दिखती हैं अल्ट कॉइन में एंट्री लेने के लिए एंड आप लोगों को प्रॉफिट गेन करने के लिए, तो वो डेफिनेटली मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करूँगी। बाकी इस टाइम पर मार्केट के अंदर एक के बाद आप देखोगे काफ़ी सारी बुलिश न्यूज़ जो है वो यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल रही है। जैसे कि कल ही यहाँ पर एक न्यूज़ आई थी 2016 के अंदर जो बिटफिनेक्स एक्सचेंज है वो यहाँ पर हैक हुआ था एंड जिस हैकर ने यहाँ पर हैक किए थे बिटकॉइन, वो उस हैकर को यहाँ पर जो यूएस की गवर्नमेंट है उसने यहाँ पर पकड़ा है एंड 3.6 बिलियन डॉलर वर्थ के जो बिटकॉइन है वो अब यूएस गवर्नमेंट के पास है यहाँ पर। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ जो मार्केट के अंदर है वो हमें यहाँ पर देखने के लिए मिली। इसके अलावा रसिया के अंदर जहाँ पर अभी तक मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था कि रसिया के अंदर क्रिप्टो करेंसी बैनिंग को लेकर, क्रिप्टो करेंसी यूज़ के बैनिंग को लेकर के यहाँ पर न्यूज़ आ रही है मार्केट के अंदर, वहीं पर कल यहाँ पर न्यूज़ निकल कर के आई है कि रसिया की जो गवर्नमेंट है एंड सेंट्रल बैंक है, उन्होंने डिसाइड किया है कि वो बिटकॉइन को एंड क्रिप्टो करेंसी को एज अ करेंसी जो है वो यहाँ पर लीगलाइज करेंगे। तो ये भी जो न्यूज़ है वो काफ़ी बड़ी न्यूज़ आ रही है मार्केट के अंदर। So overall long term perspective से मैं काफ़ी ज़्यादा बुलिश हूँ बिटकॉइन को लेकर के, बट शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से मैं यही बोलना चाहूँगी कि थोड़ा सा चीज़ों को मॉनिटर करके चले, एनालाइज करें मार्केट को अपना कोई भी डिसीजन लेने से पहले। बाकी ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, आपकी जो भी ओपिनियन है कि मार्केट के बारे में एंड बिटकॉइन के बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ पर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमन जी ने क्रिप्टो करेंसी को लेकर के फिर से एक स्टेटमेंट दी है एंड कहीं ना कहीं वो काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सिंग स्टेटमेंट यहाँ पर हो जाती है, क्योंकि आप सभी लोग को पता है थर्टी परसेंट का जो टैक्स है वो इम्पोज करने की बात यहाँ पर आ गई है क्रिप्टो करेंसी के अंदर इंडिया में। तो बहुत सारे लोगों को इंक्लूडिंग मी यहाँ पर प्रॉब्लम भी है कि फ्लैट थर्टी परसेंट का टैक्स जो है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं नहीं होना चाहिए। तो हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर ने उन्होंने ये बोला है कि हमारे कुछ लोगों की टीम है जो कि कॉन्स्टेंटली यहाँ पर क्रिप्टो सेक्टर को मॉनिटर कर रही है एंड जो लोग क्रिप्टो करेंसी से जुड़े हुए हैं उनसे प्रॉपर कंसल्टेशन जो है वो यहाँ पर हो रहा है, उनका जो फीडबैक है वो भी यहाँ पर लिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो पहला स्टेप गवर्नमेंट ने हमारे लिया है जहाँ पर थर्टी परसेंट फ्लैट टैक्स लगाने की बात बोली, ये भी पहला स्टेप है। धीरे धीरे चीज़ें जो हैं वो मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर बेटर होती जाएंगी। बाकी आपकी क्या ओपिनियन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये मुझे मोटिवेट करता है आप लोग के लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लेकर के आने के लिए। एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर करें कि चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दे, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस मैं आप लोग के लाती रहती हूँ, जो कि उम्मीद करती हूँ आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.